हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं AMU 11 self finance application form के बारे में कि स्टूडेंट्स सेल्फ फाइनेंस का एप्लीकेशन फॉर्म कब तक आ सकता है और स्टूडेंट्स सेल्फ फाइनेंस का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होता है, कौन से स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं, इंटरनल स्टूडेंट के लिए कट ऑफ कितनी होनी चाहिए, एक्सटर्नल स्टूडेंट के लिए कट ऑफ कितनी होनी चाहिए, ये सारी बातें आज के इस वीडियो में करेंगे हम। तो जो भी स्टूडेंट्स चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक कर लें। स्टूडेंट्स AMU self finance का एप्लीकेशन फॉर्म जब रेगुलर का एडमिशन क्लोज हो जाता है उसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म आता है। तो स्टूडेंट्स जो रेगुलर का एडमिशन है वो ट्वेंटी थर्ड अक्टूबर तक क्लोज हो जाएगा, हम ये मान सकते हैं ट्वेंटी फिफ्थ अक्टूबर तक क्लोज हो जाएगा। तो स्टूडेंट्स जो सेल्फ फाइनेंस का एप्लीकेशन फॉर्म है वो मोस्ट एक्सपेक्टेड है कि नवंबर के फर्स्ट वीक में, नवंबर के फर्स्ट वीक में 90% चांस है कि AMU self finance का एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएगा स्टूडेंट। तो सबसे पहले बात ये होगी कि डेट कब तक आ सकता है एप्लीकेशन फॉर्म, तो नवंबर के फर्स्ट वीक में। और जो भी स्टूडेंट ये चाहते हैं कि उनका सेल्फ फाइनेंस का एप्लीकेशन फॉर्म ना फिल हो, वो क्या कर सकते हैं, SCI अलीगढ़ की मेंबरशिप ले सकते हैं स्टूडेंट्स। उन सारे स्टूडेंट्स को इन्फॉर्म किया जाएगा जैसे ही AMU self finance का एप्लीकेशन फॉर्म आएगा। तो जो भी स्टूडेंट्स मेंबरशिप लेना चाहते हैं वो मेल कर सकते हैं हमें S C I Aligarh at the rate Gmail dot com पर कि कैसे मेंबरशिप लेनी है, क्योंकि जैसे ही एप्लीकेशन फॉर्म आएगा फ़ौरन आपको इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। और दूसरी बात ये स्टूडेंट्स, जो AMU self finance है उसका कट ऑफ कितना जाता है और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है स्टूडेंट्स। एक और यहाँ पे बात बहुत सारे स्टूडेंट्स कमेंट करके पूछते हैं कि उनका डिप्लोमा में नाम आ गया है तो वो सेल्फ फाइनेंस में एडमिशन ले सकते हैं कि नहीं, ये सब डाउट भी क्लियर किया जाएगा इस वीडियो में। तो स्टूडेंट्स जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होती है AMU 11 self finance में, उसमें अगर आपका डिप्लोमा में नाम आता है तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अगर आपको रेगुलर में एडमिशन ऑफर किया गया है तो फिर आप सेल्फ फाइनेंस में एडमिशन नहीं ले सकते हैं। जिनकी अच्छी वेटिंग होती है अराउंड तीन सौ, साढ़े तीन सौ वेटिंग होती है, और क्योंकि अंडर हंड्रेड वेटिंग क्लियर होती है रेगुलर में, ठीक है, तो कुछ ऐसे स्टूडेंट होते हैं जिनकी वेटिंग अच्छी रहती है, 300 वेटिंग के अंदर रहती है, तो उनके चांसेस जो है more than ninety, more than ninety percent chance रहता है कि उनका AMU self finance में हो जाता है स्टूडेंट्स। अगर अब हम बात करें लास्ट ईयर कट ऑफ कितना गया था AMU 11 self finance में, तो एक्सटर्नल स्टूडेंट का जो कट ऑफ गया था वो अराउंड 40 प्लस गया था स्टूडेंट्स। लेकिन इस साल कट ऑफ और कम जा सकता है क्योंकि रेगुलर में कट ऑफ कम गया था, ठीक है स्टूडेंट्स। अब हम अगर बात करें और एक और बात, वही स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं AMU self finance का एप्लीकेशन फॉर्म, एक्सटर्नल स्टूडेंट जिनके मार्क्स 15 प्लस होंगे। अगर आपके मार्क्स 15 से कम है, 14.75 है, 14.5 है, तो आप अप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है। अब आप सोचेंगे आपको मार्क्स कैसे पता चलेगा, तो आपने जो, आपने जो आंसर की आपको मिला था, कार्बन कॉपी मिला था, वहाँ से आप मैच कर सकते हैं कि आपके कितने मार्क्स थे, ठीक है स्टूडेंट। तो वहाँ से आपको पता चल जाएगा कि 15 प्लस, आपके अगर 15 प्लस है तो आप AMU self finance का एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं, नाम आ भी सकता है। ऐसा नहीं है कि 40 प्लस कट ऑफ है या 35 प्लस कट ऑफ है उन्हीं का आता है नाम, ठीक है। आप सेल्फ फाइनेंस का एप्लीकेशन फॉर्म जरूर फिल करिएगा अगर एक्सटर्नल स्टूडेंट आपके मार्क्स 15 प्लस है। इंटरनल स्टूडेंट्स के लिए ऐसी कोई क्राइटेरिया नहीं है कि आपके मार्क्स 15 प्लस होने चाहिए, इंटरनल स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। जितनी सीटें हैं स्टूडेंट्स उसमें 80% सीटें इंटरनल्स के लिए रिजर्व है, क्योंकि AMU self finance specially internals के लिए ही लाया गया था, क्योंकि बहुत सारे इंटरनल स्टूडेंट होते हैं जिनका एडमिशन रेगुलर में नहीं होता।
यानी कि वो टेंथ के स्टूडेंट हैं और एएमयू में ही एडमिशन नहीं ले पा रहे हैं, ठीक है स्टूडेंट। तो इसीलिए उनको AMU self finance का मौका मिलता है स्टूडेंट, ताकि वो एएमयू के ही स्टूडेंट्स रह जाएं। लेकिन उसमें भी बहुत सारे स्टूडेंट्स बाहर हो जाते हैं, ठीक है। तो ये स्टूडेंट पे डिपेंड करता है। अब दूसरी बात ये कर लेते हैं कि स्टूडेंट्स अगर आपका नाम डिप्लोमा में आया हुआ है, ठीक है, या फिर वेटिंग में है, तो आप सारे लोग अप्लाई कर सकते हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है कि आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ठीक है स्टूडेंट। मैं उसका वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जा कर के देख सकते हैं, जिस वीडियो में मैंने क्लियरली बताया था लास्ट ईयर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पूरा मैंने पीडीएफ पढ़ करके बताया हुआ था, उसमें क्लियरली लिखा हुआ है कि इलेवन साइंस रेगुलर में अगर आपको एडमिशन ऑफर किया गया है तो आप सेल्फ फाइनेंस में अप्लाई नहीं कर सकते हैं। अदरवाइज आप अप्लाई कर सकते हैं, आप चाहे डिप्लोमा में वेटिंग हो, सिलेक्टेड हो, आप अप्लाई कर सकते हैं। रेगुलर में आपका जो है एडमिशन नहीं मिलना चाहिए, एडमिशन नहीं ऑफर होना चाहिए, ठीक है स्टूडेंट। अब बात ये कर लेते हैं कि स्टूडेंट्स सेल्फ फाइनेंस की फ़ीस कितनी है। तो स्टूडेंट सेल्फ फाइनेंस की जो फीस है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड पर ईयर है। उसके बाद आपको कोई भी फ़ी नहीं पे करनी है स्टूडेंट्स। और स्टूडेंट्स अगर हम बात करें सेल्फ फाइनेंस और रेगुलर में डिफरेंस क्या होता है, तो स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है। रेगुलर में आपकी जो क्लास टाइमिंग होती है मॉर्निंग में होती है, और जो आप, आपको, आपको हॉस्टल मिल जाता है स्टूडेंट्स। और अगर हम सेल्फ फाइनेंस में बात करें तो आपकी जो फीस होती है, सॉरी स्टूडेंट्स, अगर हम बात करें रेगुलर की, तो रेगुलर की अगर हम बात करें तो रेगुलर में जो फीस होती है वो अराउंड एट थाउजेंड होती है, और आपकी क्लास टाइमिंग मॉर्निंग में होती है, ठीक है स्टूडेंट्स। और उनको हॉस्टल भी मिल जाता है, लेकिन एक ही स्कूल में हॉस्टल है, वो है Syed Hamid senior secondary school. Minto में भी, मिंटो में हॉस्टल नहीं है और ना ही सिटी स्कूल में हॉस्टल है, ठीक है स्टूडेंट। अब अगर हम सेल्फ फाइनेंस की बात करें तो सेल्फ फाइनेंस की फीस ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है। उनकी क्लास की टाइमिंग जो होती है वो आफ्टरनून में होती है, ठीक है स्टूडेंट। और सेल्फ फाइनेंस वाले स्टूडेंट्स को हॉस्टल नहीं मिलता है। और इंटरनलशिप की बात करें हम तो तीन साल के लिए रेगुलर वाले भी इंटरनल रहते हैं और सेल्फ फाइनेंस वाले भी इंटरनल रहते हैं। तो ठीक है स्टूडेंट्स, जो भी स्टूडेंट चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक कर लें। Okay, thank you.